बारादवार पुलीस ने मुक्ताराजा गाव में भोजली विसर्जन के बाद युवक से लोहे की रोड से मार पीट कर फरार चार आरोपियों को गिरफतार किया है और चारों आरोपियों को न्यायिक रिमान पर भेज दिया है गिरफ्तार सभी आरोपी मुक्ताराजा गाव के रहने वाले हैं दरसल मुक्ताराजा गाव ने शिवाधार सूर्यवन्शी ने रिपोर्ट दर्ज कराया कि 20 अगस्त को उसकी पत्नी और बेटा गोविंदा सूर्यवन्शी भोजली विसर्जन करने गए थे रात में वापस आते समय गाव के चार लोग यश्वन्थ सूर्यवन्शी, गोपाल चौरसिया, करन सूर्यवन्शी, प्रदीप सूर्यवन्शी गालिग लौज की और जान से मारने की धमकी देकर लोहे की रौड से मारपीट की मारपीट की वज़ा से उसका बेटा बेहोश हो घायल उसके बेटे को सकती अस्पताल से बिलासपुर सिम्स में इलाज के लिए भरती कराया गया है। मामले में पुलीस ने फरार आरोपी यश्वंत सूर्यवंशी, प्रदीप सूर्यवंशी, करन सूर्यवंशी, गोपाल चौरसिया को गिरफ्तार करके न्याय क्रिमांड पर भेज दिया है।